नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel doctor Ajay Singh Baghela में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पाचन शक्ति को मजबूत बनाने वाले अद्भुत तीन चाय के बारे में। आप, आपने अब तक नहीं सुना होगा तीन ऐसी चाय के बारे में जिसको पीने से आपकी पाचन शक्ति मजबूत होती है और आपको भूख ज़्यादा लगती है। अगर आप भी अपनी भूख को बढ़ाना चाहते हैं, आपके पाचन शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर ऑन करें ताकि हेल्थ से जुड़े सभी वीडियो के नोटिफिकेशन समय-समय पर सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं।
दोस्तों, भूख बढ़ाने के लिए हर्बल चाय शरीर की स्वास्थ्य समस्याओं और बीमारियों के कारण या खान पान में गड़बड़ी और लाइफस्टाइल से जुड़े कारणों की वजह से आपनी भूख पर असर पड़ता है। भूख कम लगने से आपकी भोजन करने की इच्छा कम होती है और कम भोजन करने से आपके शरीर को पोषक तत्वों की आपूर्ति सही ढंग से नहीं हो पाती है। इसकी वजह से आपका शरीर कई गंभीर बीमारियों का शिकार भी हो सकता है। कब्ज, मतली, अपच, गैस, ब्लोटिंग और एसिडिटी आदि कई ऐसी पाचन से जुड़ी समस्याएं हैं जिनकी वजह से आपकी भूख पर असर पड़ता है। हमारे देश में पाचन और पेट से जुड़ी समस्याओं के निदान के लिए लोग पुराने समय से ही हर्बल चीज़ों का सेवन करते आए हैं। कई ऐसी जड़ी बूटियां और हर्बल चीज़ें हैं जिनके इस्तेमाल से आप पेट और पाचन से जुड़ी कई गंभीर समस्याओं को दूर कर सकते हैं। वैसे तो सामान्य दूध वाली चाय का सेवन भूख को कम करने का काम करता है, लेकिन आप भूख बढ़ाने और पाचन तंत्र को दुरुस्त करने के लिए हर्बल चाय का सेवन कर सकते हैं। नंबर वन, नींबू की चाय। नियमित रूप से नींबू वाली चाय का सेवन करना शरीर के लिए कई मायनों में फायदेमंद माना जाता है। नींबू का चाय पीने से न सिर्फ पाचन तंत्र दुरुस्त होता है बल्कि कई अन्य समस्याओं में भी फायदा मिलता है। सर्दी के मौसम में भी नींबू की चाय शरीर के लिए बहुत फायदेमंद मानी जाती है। इसके सेवन से आपको सर्दी जुकाम जैसी समस्या में भी फायदा मिलता है। नींबू में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो शरीर को फ्लू आदि से बचाने का काम करते हैं। इसके अलावा नींबू की चाय का रोजाना सेवन करने से आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने का काम करता है। नींबू की चाय का सेवन करने से आपका वजन भी कम होता है और इसके सेवन से संक्रमण और बीमारियों में भी फायदा मिलता है। नींबू की चाय में मौजूद गुण शरीर के विषैले पदार्थों को बाहर निकालने और लीवर को डिटॉक्सीफाई करने का काम करते हैं, जिससे आपका पाचन तंत्र भी ठीक रहता है। इसके सेवन से कब्ज और अपच की समस्या में भी फायदा मिलता है। भूख बढ़ाने के लिए दूध वाली चाय की जगह आप नींबू की चाय का सेवन कर सकते हैं।
नंबर टू, पुदीने की चाय। पुदीना या पिपरमिंट को एक औषधि के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। इस बारे में बहुत कम लोगों को ही जानकारी है कि इसकी चाय के सेवन से पेट और पाचन से जुड़ी कई समस्याएं दूर होती है। इसमें मौजूद मेंथॉल यौगिक पाचन संबंधित समस्याओं में बहुत उपयोगी होता है। नियमित रूप से पिपरमिंट की चाय का सेवन करने से आपको कब्ज, अपच और गैस आदि की समस्या में तो फायदा मिलता ही है, बल्कि इसके साथ भूख बढ़ाने के लिए भी इसकी चाय का सेवन बहुत फायदेमंद माना जाता है। पेट को शांत रखने के लिए भी पिपरमिंट की चाय का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। पिपरमिंट की पत्तियों में मौजूद गुण पेट से जुड़ी कई समस्याएं जैसे गैस, सूजन, अपच, ब्लोटिंग की समस्या को दूर करने का काम करते हैं। इसकी चाय का नियमित सेवन करने से पाचन तंत्र तो मजबूत होता ही है, साथ ही पेट दर्द को कम करने में भी फायदा होता है। भूख बढ़ाने और पाचन तंत्र को दुरुस्त रखने के लिए आप पुदीने की चाय का सेवन नियमित रूप से कर सकते हैं। नंबर थ्री, अदरक की चाय। आपने सामान्य दूध से बनने वाली चाय में अदरक का इस्तेमाल तो किया ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि बिना दूध और चीनी का इस्तेमाल किए अदरक की चाय बनाई जा सकती है? अदरक की चाय का सेवन करने से आपके शरीर में कई समस्याओं में फ़ायदा मिलता है। इसका सेवन शरीर को वायरल सर्दी जुकाम से तो बता, बचाता ही है, साथ ही इसके सेवन से पाचन तंत्र को भी मजबूती मिलती है। अदरक में मौजूद गुण आपकी पेट से जुड़ी कई समस्याओं में फायदेमंद माना जाता है। खास तौर से सर्दी के मौसम में अदरक की चाय का सेवन बहुत फायदेमंद माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी तीन ऐसी चाय जिसके बारे में शायद आपने अब तक नहीं सुना होगा कि इनके पीने से क्या-क्या आपको फ़ायदे हो सकते हैं। आपका पाचन तंत्र ठीक हो सकता है, आपको भूख बढ़ सकती है, आपकी गैस, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत ख़त्म हो सकती है। तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक, फैमिली फ्रेंड तक सभी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें ताकि हेल्थ से जुड़े सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।